तो चलिए शुरुआत सबसे पहले जम्मू कश्मीर से करेंगे दरसल जम्मू कश्मीर के लिए आज का अधन बहुत खास हो और बहुत अहम है क्योंकि आज तीसरे चरण का चुनाव होना है सुभा साथ बजे से वोटिंग होगी साथ जलो की 40 वधान सबासीटे जन सीटों पर आज मतदान अब से तक्रीबन एक घंटे बाद वोटिंग प्रक्रिया शुरू होगी ये बड़ी खबर आपको बता दे 40 सीटों पर 415 प्रत्याशियों की किस्मत दाओं पर है 49,18,000 मतदाता इन प्रत्याशियों की किस्मत का भागिका फैसला करने वाले हैं जम्मु कश्मीर में आज मतदान का आखरी दिन है दाओं पर कई वी वी आईपी उमीदवारों की किस्मत है उसे बीच सुभा साथ बजे से शाम छे बजे तक वोटिंग प्रक्रिया जारी रहेगी रिपब्लिक भारत भी अपने सभी दर्शकों से अपील करता है कि अगर आप इन चालिस विधान सभाओं में रहने वाले हैं तो अपने घर से निकलें कश्मीर के विकास की नई अबारत लिखने के लिए अपने मत का अस्तमाल जरूर करें और बड़ी कवर ये भी आपको बता देतें कि इन 40 सीटों पर 415 उमीद्वारे अपनी किस्मत आज मारे हैं इसके अलब आउन 40 लाग से जादा मत दाता आज अपने मत अधिकार का इस्तमाल करने वाले हैं क्योंकि तीसरे चरण का आज गरनक के जमू कश्मीर में और आज आ वोटिंग सेंटर पर 20,000 से जादा पोल करमियों की तैनाती की गई है आप समझे पूरी वबस्थाय कर ली गई हैं पूरी तैयारी कर ली गई हैं साथ बज़े का वक्त बता जा रहे हैं सुबह सुबह साथ बज़े का वक्त जब मत्दान के परक्रिया शुरू हो जाएगी वो चुनावी मैदान में हैं और वो अपने किस्मत आज मारे करीब 5,030 मत्दान करमी बनाया गया हैं 20,000 मत्दान करमी आज मत्दान कराने वाले हैं तो 49,18,415 में द्वारों की किस्मत का फैसला तै करेंगे बिलकुल अनूप 415 ऐसे प्रत्याशी हैं जिनकी किस्मत इस चुनाव में दाउं पर लगी हुई है लेकिन सबसे बड़ी बात आपको बता दें इन 415 प्रत्याशीों में से कई VVIP प्रत्याशी भी मैदान में हैं जिन पर सबकी नजरे टिकी हुई हैं और वो VVIP नाम कौन कौन से हैं सज्जाद गनीलोन, खुर्शीद एहमद, देवेंद्र सिंग राडा, मुझफर हुसैन बेग, एजाज एहमद गुरू मैदान में हैं ये कई VVIP ऐसे हैं जिनकी किस्मत आज के इस चुनाव में दाउं पर लगी हुई है इनका राजनीतिक सियासी भवश्य क्या के लिए आज का दिन बेहद हैं मैं क्योंकि धारा 370 लगने के बाद पहली बार वदान सबाद चुनाव यहां हो रहे हैं, 40 वदान सबाद सीटों पर चुनाव होने वाले हैं, पूरी तैयारिया कर ली गए इस सुबे 7 बजे से, शाम 6 बजे तक मतदान होना है, लेकिन ये ये आपको एक रिपोर्ट के जरी बताते हैं, देखे रिपोर्ट अंतिन चरण की बात करें, तो साथ सिलों की 40 वदान सबाद सीटों पर वोटिंग होगी, इन में जम्बू की 2400 और कश्मीर की 16 सीटे शामिल हैं, 40 सीटों के लिए 415 प्रत्याशी मैदान में हैं, चुनावायों के मताबिक तीसरे चरण में करीब 49,18,000 मतदाता शामिल हैं, मतदान की निकरानी के लिए 20,000 से जादा फोल कर्मियों की तैनाती की गई है, पीते दो चरणों की बात करें, तो 18 सितंबर को पहले चरण में 61,38 फीज़दी मतदान हुआ, 26 अक्टूबर को दूसरे चरण में 57,3 फीज़दी मतदान, अब सबकी नजर आज की वोटिंग पर है, 25 जलों की चालत सीटों की बात करें, तो जम्बू में 11 सीटे, पारा मुला की 7 सी, कुप्वारा की 6 वधान सभासी, कटुआ की 6 वधान सभासी, उधंपुर की 4 सीटे, बांदी पूरा की 3 सी, सामा की 3 वधान सभासी, शामिल है, टेरर फ्री और शांतिपूर मतदान सुरश्यत करने के लिए, सभी चुनावी इलाकों में पर्याप्त सुरक्षा व्यवस्ता है, सभी मतदान केंद्रों पर, वेब कास्टिंग और वहनों के लिए, जीपियस की व रस्त किये जाने के बाद, पहली वार यहां विधान सभा चुनाव हो रहे हैं, आज का कश्मीर बदल चुका है, युवा विकास की बात कर रहा है, तो बुजुर पहले के हालातों को याद कर, बदलाव को महसूस कर रहे हैं, इस आकरी चुनल के बाद सब की नजर 8 रिपोर्ट, रिपब्लिक भारत चरण में सबकी नजरे टिकी हुई है, क्योंकि सबसे ज़्यादा सीटे आज ही के इस चरण में जो है, उन पर मतदान होना है, 40 सीटे हैं, 7 जिलों की जिन पर आज मतदान होना है, इन में से सबसे ज़्यादा जंबू संभाग की सीटे हैं, और यही वज़य है कि बीजेपी के कोर वोटर इन तमाम जिलों में मौजूद हैं और साथी आपको ये भी बता दे कि बीजेपी इन लगभग सभी सीटों पर बहुत मजबूत है और विपक्ष के लिए ये सीटे जो हैं वो चुनौती बनने वाले हैं यानि कि आज वोटिंग प्रतिशत्ता कितनी होगी इस प आपको बिजेपी को में अरवेंद गुपता क्या कुछ कहना है सुनाव को ये चुनाव जम्मू कश्मीर के लिए एक प्यासिक चुनाव है क्योंकि जम्मू कश्मीर में पहली बरी जम्मू का मुख्यवंतरी बनने जा रहा है क्योंकि जिन लोगों ने 70 साल राच किया ना तो उन्होंने जम्मू की पहचान बनने दी ना डोगरों की पहचान बनने दी ना जम्मू कश्मीर की कहें पहचान बनी उन्होंने हमेशां जम्मू के साथ वेदबाव किया तो इसलिए जम्मू के विकास के लिए और जम्मू की प्रगर्टी के लिए जम्मू कश्मीर में जम्मू का मुख्यमंतरी चाहिए जो जम्मू कश्मीर में जो आज तक वेदबाव होते रहे हैं वो वेदबाव खतम हो तो चलिए दर्शको आगे बढ़ेंगे और बात गुड मॉनिंग भारत में दिल्ली से आ रही है कहम ख़बर की करेंगे दरसल दिल्ली के उत्तम नगर अलाके में खड़ी गाड़ी पर अग्यात बदमाशों ने जबरदस अंधा धुन फाइरिंग की है गुरुद्वारे के बाहर दरसल ये गाड़ी खड़ी थी जिसके बाद कुछ अग्यात बदमाश वहाँ पर पहुचते हैं और अंधा दुन फाइरिंग उस खड़ी गाड़ी पर जोग देते हैं गैंक सेर गोगी मान के नाम से एक परचा भी इस वारदात के स्थल पर छोड़ा गया है मामली की जाँच पुलिस कर रही है कि आखिर इस पूरी वारदात के पीछे कौन और कितने लोग शामल हैं अगली बड़ी खबर राजस्तान से आरे राजस्तान के अजमेर में कौटन फ्रैक्टरी में जबर्दस तरीके से आग लगई हाला कि किसी के अजमेर के खबर नहीं है लेकिन लाखों का नुकसान हो गया है ये बड़ी खबर इस वक्त राजसान के अजमेर सारी है जहांपर कॉटन फैक्टरी में भीचोंड आग लगी आग इतनी जबरदस कि लाकों का नुकसान हो गया हलकि किसी के अधात होने की कोई खबर अब तक नहीं मिली है तो शली आप आगे बढ़ेंगे बात करेंगे दरसल हिजबुल्ला और हुटी पर लगातार इस्राइली हमले ज़ारी है ये हमले रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं और इस्राइल के पियम बेंजमिन ने तना फैना को खुली छूट दे दी है ये बड़ी खबर है हिजबुल्ला और हुटी पर लगातार इस्राइली डिफेंस फोर्स हमलावर है तमाम फैकानों को सबसे पहले चिन्मत किया जाता है और फिर हवाई हमला हवाई हमले के बाद जिस जगे पर टार्गेट सेट किया जाता है वो जगा है